वैसे तो मैं घर पे बहुत सारी मिठाईया बनाती हूँ पर गुलाब जामून मुझे इस्पेशली पसंद है क्योंकि यह बहुत लंबे टाइम तक रखे जा सकते हैं और रोज गरम करके खाये जा सकते हैं तो आईए मैं आपको दिखाती हूँ इसको बनाने के बहुत यहासान सी रेसिपी इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन में दूद लेंगे तो आज मैं यह पैकेट वाला दूद यूज कर रही हूँ और यह फुल फैट मिल्क है तो आप कोशिश करके नॉन स्टिक पैन यूज क कि जब हम इसका मावा बनाए तो मावा जो है बेस पे ना लगे तो यहां पर मैं एक लीटर मिलक कर रही हूँ गैस की फ्लेम हम फुल पे रखेंगे और इसको थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए दूद को हमें अच्छे से गाड़ा कर लेना है तो वैसे तो गुलाब नोड़ी देर में और आये तब तक चाशनी भी तयार करते हैं चाशनी बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे और इसमें डाल देंगे दो कप शकर तो बिलकुर नापके डालिएगा तब ही आपकी चाशनी परफेक्ट बनेगी और जिस कप से हम शकर नापेंगे उसी कप से हम दाल देंगे दो कप पानी इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी खुश्बू के लिए थोड़ी सी इलाइची और कलर के लिए थोड़ा सा केसर अब हम गैस को ऑन कर देंगे और शकर और पानी को मिक्स कर देंगे तो यहां पर ध्यान रखेगा अभी आप इसको लगातार चलाते रहें नहीं तो शकर जो है पैन के बेस पर लग जाएगी तो यह दे के शकर अब अच्छे से मेल्ट हो गई है हम गैस की फ्लेम को मीरियम कर देंगे और इसको 10-12 मिनिट तक अच्छे से उबलने देंगे और बीच-बीच में हम दूद को भी चलाते रहेंगे जिससे कि ये पैन के बेस पे ना लगे और एक सार पके तो इदे के चाशनी को मैंने अल्मोस्ट बारा से तेरा मिनिट तक ही उबाला होगा और अब हम गैस को आफ कर देंगे और अब मैं दिखाती हूँ कि आपको चाशनी चेक कैसे करनी है कि तयार है की नहीं तो इसके लिए आप थोड़ी सी चाशनी एक चमच में ले ले और हातों से उस तरह से इसको टेच करके देखे तो ये आपको थोड़ी सी स्टिकी लगनी चाहिए इसमें कोई भी तार नहीं आना चाहिए पर हलकी सी स्टिकी लगनी चाहिए और अगर आप इसको टेस्ट करेंगे तो इसमें पानी पानी जैसा टेस्ट नहीं आना चाहिए इसमें हलका सा स्वीटनेस और हलकी सी स्टिकीनेस आनी चाहिए चार्शनी बनकर बिल्कुल तयार है हम इसको साइड में ठंडा होने रख देंगे मैंने दूद को आलमोस्ट आदे खंटे तक पकाया है और इसकी कंसिस्टेंसी अब रबडी और खोये के बीच की आ गई है तो बस इस टाइम हम गास को आफ कर देंगे और बस अब हम इसको थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे नहीं तो इस पर क्या होगा एक मोटी सी मलाई की लेयर आ जाएगी और हमारे गुलाब जामूर ठीक नहीं बनेंगे तो थोड़ी देर में ही आप देखेंगे ये काफी ठेक हो जाएगा तो आपको ध्यान रखना है हमें इसको इकदम गाड़ा नहीं कर देना है जब हलका सा इस तरह की कंसिस्टेंसी का हो ना गाड़ा ना पतला उस टाइम पे इसको बंद कर देना है खोवा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है अब हम इसमें मिलाएंगे गेहूं का आटा तो मैं इसमें 4 टेबल स्पून एकदम नाप के गेहूं का आटा मिलाऊंगी और अगर जरूरत लगेगी और बाइंडिंग ठीक नहीं आएगी तो फिर हम इसमें और भी थोड़ा सा आटा मिक्स करेंगे और इसको हम अच्छे से पहले इस तरह से मिला देंगे तो यहाँ पर आपको ध्यान रखने है कि बहुत ज़ादा आटा नहीं मिक्स करना है ने तो गुलाब चमुन में एकदम आटे आटे जैसा टेस्ट आएगा खोए का टेस्ट उतना नहीं आएगा और अब हम क्या करेंगे इसको हातों से हलका सा इस तरह से मिला लेंगे तो यहाँ पर आटे की जगे मैदे का भी इस्तमाल खर सकते हो और आप यह देखें इसमें किती बढ़िया बाइंडिंग आ गई है तो बस इसी तरह का चाहिए है हमे और अब हम इसमें डालेंगे वन फोथ टी स्पून बेकिंग सोडा और वन फोथ टी स्पून बेकिंग पाउडर इसके साथ हम इसमें डालेंगे वन फोथ टी स्पून घी और हम अपने हातों में भी थोड़ा सा घी ले लेंगे और इन सभी चीजों को अब हमें बहुत अच्छे से आपस में मिक्स करना है तो यहां पढ़ना आप इनो का इस्तेमाल नहीं करें बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर ही डाले और एकदम नाप के डाले तब ही आपके गुलाब जामून अच्छे बनेंगे तो अब हमें हदेली से इसको अच्छे से इस तरह से मसलना है इससे क्या होगा हमारा मिक्षर भी स्मूध हो जाएगा और जो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर हमने डाला है वो पूरे मिक्षर में अच्छे से मिल जाएगा तो एदे के हमारा मिक्षर तयार है और अब हमें क्या करने है इसके बॉल्स बना रहे है तो जित्ते बड़े छोटे आप बनाना चाहो उतने बना हो लेकिन आपको बस एक बार ध्यान रखना है इसको हातों में अच्छे से इस तरह से रगड़े पहले और एकदम स्मूध करें और उसके बाद ही इसके बॉल्स तयार करें तो ये दे के बिल्कुल तयार है मैं असी तरह से सारे बॉल्स तयार कर लूग Today और यहाँ पर हमने तेल को हलका धीमा गरम किया है और अब हम ये गुलाब जामुन इसमें डाल देंगे तो यहाँ पर ध्यान रखना है तेल का टेमपरेचर बहुत जादा नहीं होना चाहिए अगर टेल का टेमपरेचर जादा होगा तो गुलाब जामुन ऊपर से पक जाएं इससे क्या होगा गुलाब जामुन चारो तरफ से अपने आप ही सिख जाएगा. तो बस अब हमें इसको गोल्डन ब्राउन कर लेना है. तो यह देखे गुलाब जामुन तयार है, हम इनकाल लेंगे. और हम इनको डालेंगे चाशनी में. तो चाशनी में डालते से मैं आपको ध्यान देना है कि चाशनी ना एकदम हलकी सी गरम होनी चाहिए, एकदम ठंडी चाशनी में इनको नहीं डालना है. और चाशनी में डालने के बाद इनको हमें 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देना है. तो यहाँ पर चाशनी बनाते समय है बस आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि चाशनी ना तो बहुत ही पतली होनी चाहिए ना बहुत गारी पतली होगी तो गुलाब जामुन खाने में पनीले से लगेंगे और अगर गाड़ी होगी तो गुलाब जामुन उसको अबसराब नी करेंगे तो यह देखे मैंने बस 15 मिनिट ही गुलाब जामुन को चाशनी में डाला था और आप ये देखे कितना soft और कितना juicy बनाए है अंदर से इतने material से आप almost 22-25 गुलाब जामुन बना के तयार कर सकते हो यहां मैं आपको एक छोटी सी tip दूँगी जब भी आप गुलाब जामुन को fry करे ना पहले सिर्फ एक फ्राई करें अगर वो भटता है तो आपको क्या करना है थोड़ा सा आठा मिक्षर में मिलाना है दुबारा से अच्छे से उसको mix करना है और गुलाब जामुन फ्राई कर लेने है इंक्तम perfect tasty soft and juicy गुलाब जामुन बनके तयार होंगे अगर आप इसको एक बार बनाओगे न ये खाने में इतने मज़दार होते कि आप इसको बार बार बनाओगे तो try करिएगा और हमें कमेंट में जरूर बताएगा कि आपके गुलाब जामुन कैसे बने अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई recipe के साथ तब तक के लिए take care and bye bye